Hello friends, welcome to my youtube channel, मैं हूँ तिव्या शर्मा गर्मियों में मेथी और हल्दी खाने की बजाए आप ये चीज़ खाईए अगर आप भी हल्दी का सेवन दर्द को दूर करने के लिए सूजन को दूर करने के लिए करते हैं या फिर आप मेथी दाने का यूज जॉइंट पेंट से बचने के लिए या जॉइंट पेंट से बचाव के लिए करते हैं या वात जैसी प्राब्लम को पनी बॉड़ी से दूर करने के लिए करते हैं हड़ियों की मजबूती के लिए करते हैं या फिर गुटनों के दर्द से बचे रहने के लिए करते हैं तो उसकी बजाए आप इन चीजों का सेवन कीजिए जो चीज आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हूं उसमें भरपूर मातरा में केल्शियम है जो कि आप हल्दी वाले दूद से लेते हैं लेकिन गर्मिया चल रहे हैं तो अगर गर्मियों के मोसम में आप हल्दी वाला दूद लेंगे या फिर मेथी का प्रयोग करेंगे इसकी तासीर गरम होने की कारण मौसम गर्मी का होने के कारण आपको बहुत नुक्सान हो सकते हैं तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज बता रहे हूँ जिसका सेवन करके आप भरपूर मात्रा में कैल्शियम ले सकेंगे और भी उनसे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं जो आप बहुत अराम से ले सकेंगे तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि आप फल्दी वाला दूद या मेथी पानी में भीगो कर सुबह लेना बंद कर दीथे गर्मिया है तो इसकी तासीर बहुत गर्म होती है जो कि हाई बीपी को पैदा कर सकती है या फिर आपको हाथो पैरों की जलन दे सकती है तो इसकी बजाए आप गिलोए का सेवन कीजिए जिस तरीके से आप बॉडी में से वात को दूर करने के लिए हडियों को मजबूती के लिए या फिर गुटनों के दर्द से बचे रहने के लिए या जोइन्ट पेम से लडने के लिए आप फिल्दी वरा दूर पीते है या मेथी का पाउडर लेते हैं तो उसकी बजाए आप दो चम्मच किलोए का जूस पी सकते हैं गर्मिया चल रही है तो आप नार्मल पानी में दो चम्मच गिलोई का जूस मिक्स करके पी लीजिए ये शरीर के दर्द को दूर करता है हातों पैरों पे आने वाली स्वेलिंग को दूर करता है डाइबिटीस से लडने में मदद करता है जोडों के दर्द को दूर करता है उनको ये चीज दिन में दो बार लेनी चाहिए यानि सुबह और शाम लेनी चाहिए जिनको भी joint pain या फिर गुत्लों में दर्द रहता है इसके इलावा जिनका digest system अच्छी से काम नहीं करता, metabolism बहुत slow है तो उनको भी दिन में एक बार यानि सुबह खाली पे इसका 7 करना चाहिए जिनकी हल्डियां बहुत कमजूर है, बहुत जल्दी टूप जाती है, कैल्शिन की बाड़ी में कमी है, तो वो हल्दी वाला दूद ले रहे थे अगर आप सर्दियों में, तो अब वो गिलोई का juice पीना शुरू कर देती है इसके इलावा, माइंड को शार्प बनानी के लिए भी आपको गिलोई का juice पीना चाहिए तो अब मैं आपको बताने जा रहे हूँ, दूसरी चीज़ कौन सी है, इसे acidity भी दूर होती है, बाड़ी में से वाल भी दूर होती है और सारे benefit मिलते हैं, जो आपको गिलोई से मिल रहे है, तो वो दूसरी चीज़ है वीडियो में आगे चलने से पहले आपसे एक निवेदन है, रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, तो आप लाइक जरूर करिएगा और अपने प्रेंस के साथ जरूर शेयर करिएगा अगर आप ऐसी ही हाल से सबंदित और इन्फरमेशन चाहते हैं, तो आप मेरी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन पर जरूर प्रेस करिजिएगा ताकि आपको हर नई इन्फरमेशन और इसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे अलोवेरा जूस, आप सुबह खाली पिट चार चमच अलोवेरा जूस पीजिए ये हाथो पैरों की जलन को दूर करता है, बॉड़ी में से एसीडिती को दूर करता है बॉड़ी में जितनी भी वात और एसेड बनता है, उसको बाहर करने की एबिलिटी योगिता रखता है ये अलोवेरा जूस, अलोवेरा जूस के अंदर 75 ऐसे विटमिन्स और मिनरल्स पाई जाते हैं जो हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ज़रूरी है ये हमारी बॉड़ी को डिटॉक्स करता है, खून को साफ करता है कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्रम नहीं होने देता स्किन पर ग्लो लाता है जो भी लोग ऐलोवेरा जूस पीते हैं इनकी हेरफोर बहुत जादा होता है, डेंडरफ बहुत जादा होता है आपके बाल बहुत ड्राइ है या फिर दो मुहे हैं बाल तो आपको भी रोजाना ऐलोवेरा जूस पीना चाहिए इसके इलावा अपने लीवर की कारशमता को बढ़ाने के लिए भी अलोवेरा जूस पीना बहुत पाई दिमता है अब आपके मन में एक सवाल होगा कि हम अलोवेरा जूस ले या फिर गिलोवेरा जूस ले तो आप इन दोनों चीजों को मिक्स करके यानि दो चमच आप अलोवेरा जूस ले लीजिए यानि कि दो चम्मच आप गिलोई का जूस ले लीजिए और चार चम्मच एलोविरा जूस ले लीजिए उसे एक गिलास नॉर्मल पानी लेना है गिलास उसके अंदर ये छे के छे चम्मच मिक्स करके सुवे खाली पेट पी लीजिए तो ये सारे benefit आपको मिलेंगे यानि कि जोडों का दर्द से आप बचे रहेंगे वात और acid से बचे रहेंगे शरीर के दर्द यानि muscle pain से बचे रहेंगे acidity नहीं होगी हड़ियां भी मजबूत बनेगी एक कम आप और करिएगा रात को सोते टाइम जैसे अब गर्मी बहुत पढ़ रहे है दीरे दीरे और बढ़ जाएगी गर्मी तो आप अपनी body को ठंड़क देने के लिए और body में सारे minerals पूरे करने के लिए energy बनाई रखने के लिए body में calcium को बनाई रखने के लिए आप दूद के अंदर एक चमबच गुलकंद को mix करके लिए गुलकंद के अंदर अच्छी मात्रा में calcium होता है जो हमारे mind को relax करता है active बनाता है तो ये चीज़े बहुत आसान है आप इनका सेवन कीजिए बजाए गर्मी के अंदर मेथी और healthy का सेवन करने से अगर आपको ये information अच्छी लगी तो like जरूर करिएगा और अपने friends के साथ जरूर शेयर करिएगा अगर आप कुछ पूछना जाते हो तो अपने comments के तरू जरूर पूछे आपकी हर एक सवाल का जवाब जरूर दिये जाएगा विलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए stay healthy always stay happy thank you for watching my video okay bye